Redhead Enterprise Linux Wait 6 के उपर internet को कैसे configure करते हैं देखें वैसे तो internet configure करना Linux में में या Redhead Enterprise Versions में कोई problem नहीं है बट Fedora के कुछ versions में जैसे Fedora routine में और Redhead Enterprise Linux mahquis paper हमारे एक bug है जिसकी वज़ेज़ से कि यह हमारा network card जो कि मैंने पहले कोशिश कर ले इसको static IP address configure करके और इसमें DSCP से इसको obtain IP address करवा के बड़ कुछ भी इसमें work नहीं कर पा रहा है प्लस मैंने services को भी restart करके देखा है जैसे कि हमारे पास command होती है service network restart करके मैंने इसको कोशिश की लेकिन कुछ भी हमारे help नहीं होई यह एक error हमें दे रहा है device not managed by network manager तो यह एक bug है जो मैंने internet पर जब google search दिया तो बहुत सारे solutions इसके निकल के आए तो जो solution था कि वो यही था कि network manager की जो services है उसको आप एक बार restart कर देजिए तो आप इसको manually भी इसको start कर सकते हैं आप इसको command prompt से भी कर सकते हैं और जो नए users है जिनको भी command prompt कितने knowledge नहीं है वो इसको through GUIB graphical user interface में भी कर सकते हैं system में जाके administration में जाके आपके पास एक option होती है services की और इसमें जितने भी services आपके install होती है चाहे वो run कर रही है या नहीं run कर रही start है stop है वो सब आपको दिख जाएंगी जिसमें से देखे सबसे उपर network manager की जो service है वो enabled भी हो रही है plus वो ये भी show कर रहा है कि ये service run कर रही है इस समय तो इसमें कुछ problem नहीं है बट देखे अगर यहाँ पर देखते हैं तो हमारा network connection हमें show नहीं करता है और restart करने के बाद भी service वो work नहीं कर रहा है तो हम simply इस service को restart करते हैं देखें और इसके बाद ये देखें IP address ये obtain करने की कर रहा है और अभी इसका जो cross निशान था वो खतब हो गया और हम जड़ा दोबारा से एक बार तो देख लेते हैं कि यहाँ पर देखें कोई error तो नहीं आ रहा तो देखें इसने भी बता दिया कि ये activated है और हम IP address चेक कर लेते हैं with command ifconfig तो देखें इसको एक IP address भी मिल गया है और अगर आप इसको अगर आप इंटरनेट अगर आप चलाना चाहते हैं तो आप इसको इंटरनेट भी यूज कर सकते हैं तो देखें यहाँ पर हमारे जो इंटरनेट से related options हैं वो available हैं जिन मेंसे एक web browser हमारे पास है conqueror नाम से जो care desktop environments में नर्मली होता है तो आप अगर चाहें तो यहाँ पर लिख सकते हैं कुछ ही जैसे google.com दे सकते हैं और तो देखें आपका network इंटरनेट इसमें work करने लग गया हैं तो basically यह bug है हो सकते है यह कुछ आने वाले